हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आज की क्लास में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट Phrasal verbs बताने वाला हूँ। टेन Phrasal verbs मैं आपको बताऊंगा और ये ऐसी Phrasal verbs है जो कि हो सकता है आप पहली बार पढ़ेंगे और काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि Phrasal verbs होती क्या है। देखिए, आजकल हर एग्जाम में Phrasal verbs आ रही है, आपके सिलेबस में भी दी जा रही है, ऐसी बात नहीं है, सिलेबस में नहीं भी होती है तो भी पूछी जाती है। फ्रेजल वर्ब क्या होता है कि किसी वर्ब के साथ में एक प्रेपोजिशन को जोड़ दिया जाता है। बड़ी आसान है, एक बार देखेंगे आपको याद हो जाएगा। किसी वर्ब के साथ में एक प्रीपोजिशन को जोड़ दिया जाता है। जैसे मैं आपको कहूँ कि यहाँ पे वर्ब है लुक, ये तो वर्ब हो गई, इसके साथ में जैसे आपका जोड़ दिया मान लो आफ्टर। अब ये वाली Phrasal verb तो आपको अच्छे से याद है, लुक आफ्टर। लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है? Take care. अभी ग्रेड वन की प्री की एग्जाम में आया था ये, लुक आफ्टर टेक केयर, देखभाल करना। ठीक है, इसके बाद जैसे आपने एक Phrasal verb सुनी होगी और वो Phrasal verb क्या है? ब्रेक और अप, ब्रेकअप है ना, ब्रेकअप हो गया। ब्रेकअप का मतलब क्या होता है? व्यक्ति को सही समय सही समय पर अक्ल आ गई। ठीक है, तो ब्रेक एक वर्ब है और अप एक प्रीपोजिशन है। अब इन दोनों को आप यहाँ पे देखिए, लुक का मतलब होता है देखना, आफ्टर का मतलब होता है, आफ्टर मतलब आप कुछ भी गणित लगा लो बाद में या ऐसे, लेकिन लुक आफ्टर जब दोनों साथ में जुड़ते हैं तो मीनिंग निकलता है टेक केयर, देखभाल करना। इसी टाइप से आप देखेंगे ब्रेक का मतलब तोड़ना, अप का मतलब ऊपर से, लेकिन जब दोनों को जोड़ेंगे ब्रेकअप तो इसका मतलब होता है एंड अ रोमांटिक रिलेशनशिप। ठीक है, ऐसा। तो जैसे आपने एक और तो सुना ही होगा और वो होता है मेकअप। ये मेक का मतलब बनाना, अप मतलब ऊपर से, बात तो सही है, है ना। हालांकि इसका मीनिंग होता है मेकअप मतलब टेल अ लाई, झूठ बोलना, है ना, मतलब सामने वाले को भ्रमित करना, हेल्यूसिनेशन। ठीक है, एक वर्ड याद रखना, इसी के साथ याद हो जाएगा आपको, हेल्यूसिनेशन। हेल्यूसिनेशन का मतलब भ्रम। आप कहीं शादी में जाते हो, वहाँ पे किसी को देखते हो, बोलते हो वाह, ऐसा कुछ नहीं है, सब नकली है, बाल भी नकली है, सब नकली है। वो आपको, आपके साथ क्या हो रहा है? हेल्यूसिनेशन, भ्रम हो रहा है, दृष्टि भ्रम। ठीक है, तो मैं कुछ आपको Phrasal verb बताने वाला हूँ, ध्यान से देखिएगा, सारी आपको इसी वीडियो में याद हो जाएगी। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं ब्रेकआउट। अच्छा, ब्रेकआउट का मतलब क्या होता है? ब्रेकआउट का मतलब होता है स्प्रेड। स्प्रेड का मतलब होता है फैलना। अब आप इसको याद ऐसे रखोगे कि जैसे अभी थोड़े टाइम पहले कोरोना फैला था, तो कोरोना कहाँ से फैला था? चाइना वालों ने फैलाया था। तो चाइना में क्या था, ऐसी एक कांच की एक शीशी रखी हुई थी, है ना, कांच की शीशी समझते हो ना, वो बचपन में शायरियाँ आपने बनाई होगी, है ना, शीशी में शीशी, शीशी में गुलाब, है ना, मेरे जिया जी फर्स्ट क्लास, ऐसा कुछ बहुत सारी शायरियों की किताबें होगी आपके पास। तो उसमें ऐसा क्या था कि एक ऐसी कांच की शीशी थी, उसमें वो ब्रेक हुई, ब्रेक हुई और उसमें से कोरोना क्या हो गया, आउट हो गया, मतलब फैल गया। तो इसका मतलब क्या होता है? स्प्रेड।
ठीक है, स्प्रेड का मतलब होता है फैलना। तो the fire in the city मतलब जो आग थी वो पूरी सिटी में क्या हो गई भैया? ब्रो, ऐसे एग्जाम में ऑप्शन आएंगे आपके ए बी सी डी। तो यहाँ पे ब्रेकआउट, ब्लू अप, ये ब्रोक क्यों लिखा मैंने? क्योंकि देखिए जैसे आ, कोरोना फैला तो ये प्रेजेंट टेंस में नहीं ले सकते इसको, है ना, कि यहाँ पे हम प्रेजेंट में भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने पास्ट में लिया है, इसलिए हमने सबकी पास्ट फॉर्म, ब्रेक की ब्रोक, ब्लो की ब्लू, ब्रिंग की ब्रॉट, है ना, ब्रॉट और ब्लो की ब्लू, तो सेकंड फॉर्म है, इसलिए यहाँ पे आएगा आपका क्या, ब्रेक आउट मतलब ब्रोक आउट। बोलो बात समझ गए, कोई दिक्कत किसी को? आगे बढ़ाते हैं। तो पहली Phrasal verbs क्या है, ब्रेक आउट, स्प्रेड, फैलना। अब ये तो ब्रेकआउट मतलब फैलना हो गया। अब एक और Phrasal verbs है ब्लो आउट। देखिए ब्रेकआउट अलग है, ब्लो आउट अलग है, लुकआउट अलग है, पुट आउट अलग है, सब अलग अलग है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ समझते हैं ब्लो आउट का मतलब क्या होता है। तो ब्लो आउट का मतलब होता है एक्सटिंग्विश, मतलब कि होता है बुझाना, make a flame stop burning, मतलब जैसे कहीं आग लग रही है और उस आग को हमने क्या कर दिया, उसको बुझा दिया, है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ब्लो आउट। तो ब्रेकआउट का मतलब क्या देखा आपने, ब्रेकआउट का मतलब होता है फैलना, स्प्रेड होना, लेकिन ब्लो आउट का मतलब बुझाना होता है, आग को बुझाना, ठीक है। इसी टाइप से अगर आप देखेंगे लुक आउट, तो लुक आउट का मतलब होता है बी केयरफुल, ध्यान से, बी केयरफुल, ध्यान से, अरे भैया ध्यान से देखना, वो तुम्हारे पीछे छिपकली है, वो अभी, हाँ वो शर्ट में घुस जाएगी, तो क्या बोलूँगा मैं, लुक आउट, बी केयरफुल। जैसे हम कई बार किसी की गाड़ी के पीछे बैठ के जाते हैं तो चलाता गाड़ी वो है, लेकिन ध्यान हम रखते हैं, अरे भैया एक दो मिनट भैया, अच्छा वो सामने वाला जो गाड़ी चलाने वाला क्या बोलता है हमको कुछ सुनाई भी नहीं देता है, हम सुनते भी नहीं, हाँ मैं हाँ ज़रूर मिलानी पड़ती है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम उसको बार बार बोलते हैं कि भैया देखना आगे खड्डा आ रहा है, देखना भैंस आ रही उधर से। तो ये होता है आपका बी केयरफुल मतलब लुक आउट। जैसे आगे से भैंस आ रही है तो हिंदी में तो अपन बोलते हैं अरे भैंस भैंस भैंस, अंग्रेजी में ऐसे थोड़ी बोलोगे बफेलो बफेलो बफेलो, अंग्रेजी में बोलना पड़ेगा लुक आउट, बी केयरफुल। इसी टाइप से जैसे कि एक होता है make out, make out, make out का मतलब क्या होता है, मेक आउट का मतलब होता है अंडरस्टैंड, समझना। I I can't make out, मैं नहीं समझ सकता हूँ, है ना, what you are what you are saying. तो मेक आउट का मतलब क्या होता है, अंडरस्टैंड। लुक आउट का मतलब बी केयरफुल, ब्रेकआउट का मतलब इस ब्रेकआउट का मतलब स्प्रेड, है ना, और ब्लो आउट का मतलब एक्सटिंग्विश, ठीक है। आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद देखिए ब्रेक इनटू। अब यहाँ पे देखिए एक ब्रेक इनटू होता है और एक ब्रेक आउट ऑफ होता है, दोनों मैं आपको एक साथ बता देता हूँ। ब्रेक इनटू जो होता है इसका मतलब होता है किसी के घर में, किसी बिल्डिंग में, बैंक में घुस जाना बाय फोर्स, ठीक है। तो एंटर समवन बिल्डिंग और house, enter someone building.
और हाउस बाय फोर्स, है ना, किसी के घर में फोर्सली घुस जाना, एंटर समवन बिल्डिंग और हाउस बाय फोर्स, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाता है, ब्रेक इनटू कहलाता है। लेकिन ब्रेक आउट ऑफ क्या कहलाता है भैया? ब्रेक आउट ऑफ का मतलब होता है रन अवे, भाग जाना वहाँ से। जैसे मैं आपको बोलूँ कि एक चोर जो होता है वो घर में घर में ब्रेक इनटू होगा या ब्रेक आउट ऑफ, तो आप बोलोगे सर घर में ब्रेक इनटू होगा, लेकिन अगर वो जेल में बंद होगा तो वो ब्रेक आउट ऑफ हो जाएगा। तो the thief broke out of the jail and the thief broke into the house. तो दोनों में डिफरेंस है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप देखेंगे ब्रेकआउट ऑफ मैंने पढ़ा दिया आपको। चीयर अप, देखिए हम कई बार हम बोलते हैं कि चीयर्स ऐसे बोलते हैं ना, जैसे कुछ भी चाय वगैरह पीते हैं तो वैसे चाय में तो नहीं बोलते, हाँ जिसमें भी बोलते होंगे। चीयर्स का मतलब मजे करो, है ना। तो चीयर अप का जो मतलब होता है वो होता है बिकम हैप्पी। या तो तीस साल तक ज़िंदगी के मज़े ले लो, नहीं तो तीस साल बाद ज़िंदगी आपके मज़े लेना शुरू करेगी, हाँ ध्यान रखना, ठीक है। तो इसलिए अभी समय जो है ना वो मज़े लेने का नहीं है, अभी समय है पढ़ने का। अभी आप पढ़ोगे तो आगे मज़े करोगे। कम अबाउट, कम अबाउट का मतलब क्या होता है? व्हेन समथिंग हैपन और ऑकर, जब कोई चीज़ होती है, कोई भी चीज़ होती है ना, हैपन को हम बोलते हैं कम अबाउट। जैसे can you tell me how the accident came about, अरे यार ये एक्सीडेंट कैसे हुआ, कैसे हुआ मतलब हैपन, तो तुम मुझे बता सकते हो कैसे हुआ। तो कम अबाउट का मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट Phrasal verbs है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है, याद रखिएगा। आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कूल ऑफ। अब देखिए यहाँ पे कूल के साथ में ओ डबल एफ लगा है। अब कूल का मतलब तो क्या होता है, रिलैक्स, लेकिन ओ डबल एफ लग गया ना तो इसका मीनिंग हो जाता है टू लॉस टेम्परेचर। कई बार हम आपा खो बैठते हैं, है ना, कई बार कोई ऐसी चीज़ होती है कि एकदम दिमाग ख़राब हो जाता है, बोले आज तो मार ही डालूंगा इसको अगर अब की बार इसने बोला तो, तो वो होता है आपका कूल ऑफ। लेकिन एक और फिर सामने से घर वाले क्या बोलते हैं अपने को, भैया काम डाउन, थोड़ा शांति रख, ठीक है। हाँ, तो जवाब हमें नहीं देना है कभी भी, हमको लोग कुछ भी बोलते हैं ना तो जवाब हमेशा वक्त देता है, बात समझे। अपन जवाब दे देंगे तो बोल देंगे मज़ा नहीं आएगा, लेकिन सुनो और तैयारी ऐसी करो, मेहनत ऐसी करो कि वक्त सबको जवाब दे फिर, ठीक है। आगे बढ़ाते हैं, वो वक्त जवाब देगा उसका मज़ा अलग है। इसके बाद एक आता है काउंट ऑन और एक होता है रिलाय ऑन। इन दोनों का एक ही अर्थ होता है, वो होता है डिपेंड। डिपेंड मतलब होता है निर्भर, ठीक है। जैसे कि I am fully count on you, मैं पूरा तुम्हारे ऊपर डिपेंड हूँ। तो काउंट ऑन का मतलब डिपेंड होता है, रिलाय ऑन का मतलब भी क्या होता है, डिपेंड होता है। आगे आप बढ़ेंगे तो डू अवे विथ। देखिए डू अवे विथ का मतलब क्या होता है, ये चारों Phrasal verbs का एक ही मीनिंग। यहाँ पे मैं आपको दस Phrasal verbs बता रहा हूँ, लेकिन आपको याद बीस करवा दूंगा। देखो do away with, get rid of, wipe out, give up, इन चारों का एक ही अर्थ होता है। इन चारों का अर्थ होता है डिस्पोज ऑफ समथिंग या फिर एक तरह से एलिमिनेट करना, किसी भी चीज़ को हटाना, है ना, गिव अप कर देना, उसको छोड़ देना। तो क्या क्या है, डू अवे विथ, एलिमिनेट करना, हटाना, गेट रिड ऑफ, है ना, you should get rid of your bad habits. अगर आपके, आपको कोई गंदी आदत है तो you should get rid of, तो आपको उसको हटाना चाहिए, ठीक है। वाइप आउट और गिव अप, इन सब का अर्थ एक ही होता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको जो मैंने Phrasal verbs बताई, बहुत कम समय में आपको बहुत सारी Phrasal verbs बता दी है, ये याद रखना आपके परीक्षा में आएगी, ठीक है। इसके अलावा देखिए, यदि आप EMRS की तैयारी कर रहे हैं या ग्रेड 2 की तैयारी कर रहे हैं या एम पी एस आई की तैयारी कर रहे हैं या पी एन एस टी की तैयारी कर रहे हैं, जिस भी किसी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको कंप्लीट बेसिक से जो कोर्स है वो layer 3 Education के ऐप पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। layer 3 Education का ऐप आप डाउनलोड करिएगा तो उस पर आपको पूरा जो कोर्स है वो मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कोई परेशानी आती है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये नंबर है, इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं आप, ठीक है। और इसके अलावा जिसको ग्रामर की बुक मंगवानी है तो वो भी इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, कंप्लीट बुक रहेगी, सिंपल लैंग्वेज में आसानी से आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो और ये जो कोर्सेस हैं ये आपको बेसिक से इसलिए पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि आज की एग्ज़ाम में केवल पास होने से कुछ नहीं हो रहा है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने हैं, इसलिए आप तो पढ़ ही रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ कोर्स से ये फ़ायदा होता है कि आपको सिस्टमेटिक पढ़ना मिल जाता है और समय आपका बचता है, तो आपके नंबर ज़्यादा कवर होते हैं, क्योंकि आजकल कंपटीशन ज़्यादा है, नंबर ज़्यादा से ज़्यादा लाने पड़ेंगे। अभी ग्रेड 1 में 100 में से 94 नंबर मेंस में हाईएस्ट थे, तो आपको इसलिए बेसिक से पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.